हेलो स्टूदेंट्स हमने लास्ट क्लास में चेप्टर नमबर एट जर्नल एंट्री जो करा था उसमें स्पेशल ट्रांजेक्शन्स हम लोगोंने कवर करे थे जितने भी थे आज इसका सबसे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो होता है वो हम करेंगे आज हम यह सीखेंगे जर्नल से कैसे हम लेजर पोस्टिंग करते हैं और कैसे हम ट्रायल वैलन्स को प्रिपेर करते हैं तो इसका हम एक basic concept आज समझेंगे कि कैसे recording, recording से posting, posting से trial balance को prepare करना है तो बहुत ही simple steps होते हैं बच्चों इसके, तो आप मेरे साथ साथ लिखना, सारे बच्चे हम सबसे पहले एक transaction लिखेंगे आप मेरे साथ एक transaction लिखना goods worth रुपी 10,000 worth sold goods worth रुपी 10,000 worth sold तो देखें बच्चे, आपको एक transaction लिखना है, जिसमें लिखा है goods worth रुपी 10,000 worth sold यानि कि आपने 10,000 रुपे के goods को बेचा तो सबसे पहले हम इसकी journal entry करते हैं जो हमने अभी सीखी थी पहले तो goods sold की journal entry होती है बच्चो cash account debit to sales account अब लेजर का क्या मतलब होता है यह मैं आपको बताता हूं जो हम सीख रहे हैं लेजर लेजर का मतलब होता है बच्चो account जैसे हमने यहां लिखा cash account यहां लिखा sales account तो किसी भी transaction की वजएसे दो account effect होते हैं यह हमने पहले भी बढ़ा था जिसको हम double entry system बोलते हैं इच transaction has dual aspect वन डेबिट वन क्रेडिट तो लेजर का मतलब होता है account हमें यह account बनाने पड़ेंगे जैसे हमने लिखा यहां पे cash account तो हमें cash account बनाना पड़ेगा और एक हमने लिखा sales account तो हमें sales account बनाना पड़ेगा तो आप मेरे साथ साथ बनाएं मैं आपको बताता हूँ हम कैसे एक account को बनाते हैं हम heading डालते हैं cash account यह जो account होता है यह कुछ भी नहीं एक बड़ा सा T होता है जो English का alphabet T है वो होता है इसको बोलते है T-shape account इसको T इसलिए बोलते हैं इस बड़े से T-shape में दो sides होती है left hand side और right hand side left hand side को बोलते है debit side जिसको denote करते है DR से और right hand side को बोलते है credit side जिसको denote करते हैं इसे शॉट में जे एफ लिखते हैं इसके बाद amount तो debit side के चार कॉलम्स होते हैं ये इसमें भी वो ही debit और credit side और वो ही चार चार कॉलम्स debit और credit side पर left hand side को debit right hand side को credit date particulars journal, folio और amount date particulars journal, folio और amount ठीक है बच्चो तो इसे बोलते हैं account तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए है कि account कैसे बनाते हैं तो account ऐसे बनाते हैं चार कॉलम्स left side, चार कॉलम्स right side left side को debit, right side को credit तो इसे बोलते हैं account अब सारे बच्चे मेरे साथ ध्यान से देखेंगे और हम ये सीखेंगे कि कैसे जर्नल एंट्री को लेजर में पोस्ट करा जाता है सबसे इंपॉर्टन चीज है तो हम सीखते हैं बहुत ही सिंपल होता है आप मेरे साथ देखें जर्नल एंट्री कह रही है कैश अकाउंट डेबिट यानि की cash account के debit side पर 10,000 रुपी record करना है आपको तो इस entry का मतलब है cash account debit 10,000 तो आप cash account में जाओ, cash account के debit side पर आओ और debit side में आपको record करना है 10,000 तो ये जो 10,000 रुपे लिखे हैं, ये कहा record हो जाएंगे, यहाँ record हो जाएंगे तो की लिखा है cash account को debit करो 10,000 रुपे से तो हमने cash account को debit side पर 10,000 रुपे लिख दिए ठीक है बच्चो? अब particulars में क्या लिखते हैं, ये मैं आपको बताता हूँ journal folio में आपको कुछ नहीं लिखना है, ये से formality के लिए बनाया जाता है column और date में आपको date लिखनी होती है फिलाल इसमें कोई date नहीं है, तो हम कुछ नहीं लिखेंगे तो particulars में क्या लिखते हैं, वो मैं आपको बताता हूँ, आप ध्यान से देखना journal entry है cash account debit 10,000 तो मैंने cash account को debit कर दिया 10,000 लेकिन ये 10,000 किसकी वज़े से debit हो रहा है तो नीचे लिखा है two sales account तो आपको ये two sales account ये particulars में लिखना पड़ेगा यहाँ पे तो आप यहाँ particulars में लिख देंगे two sales account तो अब ये ledger posting complete हो जाती है cash account में तो cash account में आप लिखते हैं debit side per 10,000 और ये किसकी वज़े से debit हो रहा two sales account तो cash account में आपको लिखना पड़ेगा two sales account तो इसको बोलते हैं ledger posting Similarly, अब sales account की अगर मैं बात करूँ तो sales account के लिए अगर हम देखें तो यहाँ हमने लिखा है two sales account 10,000 इसका मतलब होता है credit लिखा नहीं जाता लेकिन ये understood होता है जो भी चीज़े journal entry में नीचे लिखी जाती है जैसे कि two sales account तो इसको हम क्या assume करते है credit तो ये आपसे कह रहा है कि sales account को credit करना है 10,000 से तो आप sales account में credit site पर 10,000 रुपी record कर देंगे तो अगर आपको समझाने के लिए बताऊं तो ये 10,000 रुपे हमारे कहा record हो रहे हैं ये 10,000 रुपे हमारे यहां record हो रहे हैं sales account जो credit हो रहा है अब journal folio में कुछ नहीं लिखना date आपको given नहीं है तो sales account credit तो हमने कर दिया 10,000 लेकिन particulars में क्या लिखेंगे ये sales account किसकी वज़े से credit हो रहा है cash account तो आपको particulars में लिखना पड़ेगा cash account बहुत से लोग buy cash account भी लिख देते हैं तो वैसे मैं आपको बताना चाहूंगा सारे बच्चों को यहां पर ये to और ये buy लिखना एक पुरानी प्रथा है जो वैसे अब modern era में follow नहीं की जाती तो अगर आप ये ना भी लिखें तो भी सही होता है और अगर लिख दें तो भी सही होता है इससे फरक कुछ नहीं पड़ेगा तो लेकिन हम focus करते हैं अभी जर्णल और लेजर पोस्टिंग पे तो आप मेरे साथ साथ दुबारा से सुने हमने एक जर्णल एंट्री लिखी cash account debit 10,000 तो हमने cash account में debit करा 10,000 किसकी वज़यसे sales account की वज़यसे और sales account credit हो रहा था 10,000 किसकी वज़यसे cash account की वज़यसे तो इसे बोलते हैं double posting system जिसमें हमने journal भी कर लिया और journal से ledger में posting भी कर लिया तो बच्चों को इतना clear हो गया सबको एक और transaction करते हैं इसके बाद next और clarity के लिए एक और clarity कर लेते हैं तो एक second transaction लिखते हैं कुछ भी transaction दे रखी होती है paid रुपी 6500 to Mohan अब सारे बच्चे ध्यान से समझना आपको कोई भी transaction दे सकता है कुछन में कोई भी transaction दे रखी होती है आपको बस उसकी पहले journal entry कर लेगा तो हम करते हैं इतना मसीख चुके हैं paid 6500 to Mohan इसकी journal entry लिखो आप बच्चे मेरे साथ Mohan कभी भी किसी particular person के नाम के आगे हम account word नहीं लगाते हैं तो यह आप बच्चे ध्यान रखें जनरल ही नहीं लगाते हैं तो हम खाली Mohan लिखते हैं बोल सकते हैं Mohan account debit 6500 to cash account 6500 तो यह है हमारी journal entry Mohan account debit to cash account अब फिर से एक journal entry हमने करी तो हमें फिर से लेजर बोस्टिंग करनी पड़ेगी अब उसके लिए account देखें इस journal entry में कौन कौन से account है एक तो Mohan account और एक cash account cash account हमारे पास already है तो मैं आपके लिए एक Mohan account और बना देता हूँ account मतलब ledger ledger मतलब वो ही T shape पहले बड़ा सा T left side को debit right side को credit left side में भी चार columns और right side में भी चार columns very simple date particulars journal folio amount date particulars journal folio और amount बहुत ही simple बच्चो अब journal entry पढ़ेंगे और मुझे तो पक्का यकीन है आप ही मुझे बता देंगी क्या करना है पढ़ते हैं journal entry इसमें लिखा है Mohan account debit 6500 यानि की Mohan account के debit side पर लिखना है 6500 तो Mohan account debit 6500 किसकी वज़े से Mohan debit हो रहा है 2 cash account विल्कुल सही तो 2 cash account आपका particulars में आ जाएगा तो बस यह आपकी Mohan account में ledger posting complete होगी अब इसका दूसरा aspect देखते हैं 2 cash account इसका मतलब cash account क्या हो रहा है credit हो रहा है understood होता है तो यानि की cash account credit 6500 तो हम cash account में credit site पर लिख देंगे 6500 तो cash account credit हो रहा है किसकी वज़े से? Mohan की वज़े से तो particulars में बन जाएगा by Mohan तो बस यह हो गई हमारी ledger posting तो बहुत simple process होता है बच्चो किसी भी transaction की आप journal entry पहले लिख लो और journal को देखकर किसी भी account में आप ledger में posting कर सकते हैं अब इतनी चीज़ सीखने के बाद मैं आपको अब इस ledger को कैसे close करते हैं वो सिखाता हूँ अगला step तो आप सारे बच्चे मेरे साथ ध्यान से देखना हम कैसे close करते हैं हम debit और credit side का total करते हैं debit और credit side का total करते हैं और दोनों में से जिस भी side का total ज्यादा होता है ध्यान से सुनना मेरे बच्चो सारी बात दोनों में से जिस भी side का total ज्यादा होता है हम वो ही total दोनों side लिखते हैं सर ये तो कुछ अजीब सी बात कह रहे हैं हाँ इसमें आपको यही करना है debit side का total है 10,000 हाँ बच्चो तो जिस भी side का total बड़ा होता है हमें वो ही total लिखना पड़ता है तो debit side का total 10,000 credit side का total 6,500 तो आपको 10,000 total दोनों side लिखना पड़ेगा अब सर, debit side का तो समझ आ गया 10,000 total है और 10,000 लिखा है लेकिन credit side में तो सिर्फ 6,500 total है लेकिन लिख रहे हैं हम 10,000 तो बच्चो इसे ही तो कहते हैं balancing यहाँ पर आपको कुछ ऐसी figure लिखनी पड़ेगी जिसको हम balance बोलते हैं जिसकी वज़े से अब यह total भी match कर जाएगा तो अगर मैं nutshell में बोलूँ तो यहाँ पर आपका balancing figure बचेगा जिसको लिखते ही इस side का total भी 10,000 आना शुरू हो जाएगा तो अगर मैं यह balancing figure पूछूं तो यह balancing figure आप मुझे बदा सकते हैं 10,000 माइनस 6,500 तो अब यह side का भी total 10,000 आ गया और इस figure को बोलते हैं balancing figure जिसको हम कैसे लिखते हैं हम लिखते हैं by balance carat down cd शॉर्ट में लिखते हैं तो बच्चो यह होता है balancing करना इस process को बोलते हैं balancing तो balancing कैसे करते हैं जिस भी side का total जादा होता है वो total लिखते हैं automatically आपको पता चल जाएगा balancing figure same process अब इस account में करते हैं इस account में debit side का total तो कुछ भी नहीं है zero और credit side का total है 10,000 तो बताइए बच्चो दोनों side क्या लिखना पड़ेगा हमें 10,000 तो सर्थ credit side का तो ठीक हो गया total लेकिन debit side में यहाँ पर आपको एक figure एक balance लिखना पड़ेगा ताकि यह total match करें तो यहाँ पे तो कुछ भी नहीं लिखा हुआ था तो यहाँ पे आपका balance ही 10,000 बच जाएगा और इसको लिखेंगे 2 balance carried down फिक है बच्चो इसी तरह मोहन account उसकी भी balancing कर लेते हैं debit side का total है 6,500 और credit side का total है 0 तो हम क्या लिखेंगे दोनों side 6,500 तो 6,500 इधर बचेगा क्या balance same 6,500 और इसको क्या बोल देंगे buy balance carried down फिक है बच्चो तो इस process को बोलते हैं balancing तो अभी तक हमने क्या सीखा कि किसी भी transaction की पहले journal entry करते हैं journal से कैसे ledger posting करते हैं और हर ledger को कैसे total करते हैं और उसके बाद balance निकालते हैं अब इसी के आगे आप सारे ledger मेरी बात सुनना ध्यान से अगर आप notice करें तो cash account में इधर बच रहा है balance sales account में इधर बच रहा है balance और mohan account में भी credit side पर बच रहा है balance तो आप बच्चो को यहां पर मैं एक चीज सिखाता हूँ जो credit side पर यह balance बच रहा है 3500 इसे पता है बच्चो क्या बोला जाता है इसे बोला जाता है debit balance sir debit balance यह तो credit side पर बच रहा है sir हाँ जी इसे बोला जाता है debit balance क्योंकि जब आपकी debit side बड़ी होती है और credit side छोटी होती है तो this balance denotes debit balance तो यह आप बच्चे mark करके लिख लेना this 3500 is your debit balance similarly this balance 10,000 जो debit side पर बच रहा है 10,000 this is your credit balance और क्यों है यह credit balance क्योंकि आपका credit side का total जादा था और debit side का total तो वैसे इसमें 0 था कुछ भी नहीं था तो इसी लिए credit side का total जादा था debit का कम था तो this balance denotes credit balance और अगर मैं आपसे पूछूं मोहन account में this 6500 यह क्या denote कर रहा है यह कौन सा balance है right यह है debit balance same cash balance की तरह तो यह तीनों चीज़े आप mention कर लेना तो जो हमने यह सीखा है यह process है बहुत ही basic process होता है कि कैसे हम कोई journal entry करते हैं कैसे उस journal entry से ledger में posting करते हैं कैसे उस ledger posting में हम total करते हैं और कैसे उसमें balances निकालते हैं और यह भी पहचानना है आपको कि यह होते है debit balances और यह होता है credit balance तो इतना process सीखने के बाद अब मैं आपको आगे लेके जाता हूं कि कैसे जब हम सारे के सारे ledger बनाते हैं तो उसके बाद फिर finally trial balance बनाया जाता है तो हम इसके बाद यह सीखते हैं कि trial balance कैसे बनाया जाता है तो मैं आपको बताता हूं trial balance के बारे में सारी बाते trial balance आपको पता है बच्चो trial balance company किसी भी particular date पर बना सकती है यह ज़रूरी नहीं है कि आपका trial balance year के end पर ही बनाएगी trial balance किसी भी दिन बनाया जा सकता है या तो month end पर या किसी भी particular date सर ट्रायल बैलन्स का फॉर्मैट कैसा होता है तो बच्चो ट्रायल बैलन्स में टोटल फाइफ कॉलम्स होते हैं तो पहले आप मेरे साथ साथ बनाएं मैं आपको बताता हूं कैसे कैसे इसमें कॉलम्स बनते हैं इसमें total 5 columns हमें बनाने होते हैं पहले column का नाम होता है Cereal Number दूसरे column का नाम होता है Head of Accounts तीसरे column का नाम होता है Ledger Folio इसको short में लिखते हैं LF चौते column का नाम होता है Debit column पांचवा और आखरी column का नाम होता है Credit column सर ये trial balance होता क्या है तो बच्चो trial balance का मतलब है कि किसी भी particular date पर जो आपके ledger account में balances आ रहे होते हैं उन सारे balances की ये summary statement होता है तो trial balance is a summary statement showing all the balances of ledger तो ledger account में जितने भी balances आ रहे होते हैं ये उनका summary statement होता है तो link करवाने के लिए हम refer कर लेते हैं अभी अभी बनाया हुआ ledger accounts तो हमने कितने ledger accounts बनाये थे अभी तीन तो अगर आप बच्चे देखें तो हमने तीन ledger accounts बनाये थे एक का नाम था cash account एक का नाम था sales account और एक का नाम था mohan account तो जब हमारे question में या हमारे example में तीन ledger accounts थे तो आपको serial number में लिखना है 1,2,3 और तीनों ही ledger account के नाम आप लिख दोगे cash account sohan account और sales account हाँ बच्चों ने का sir sohan नहीं mohan तो mohan कर लेते हैं mohan account और sales account तो जो हमने तीन ledger बनाये थे वो थे cash account mohan account और sales account कैसे कैसे करते हैं trial balance सबसे simple क्या है trial balance आपने तीन balances बचा रखे हैं हाँ पर cash का balance 3500 sales का balance 10,000 mohan का balance 65 और हमने ये भी लिख लिया कि ये है debit balance ये है credit balance और ये भी है debit balance तो बच्चों बहुत ही simple है आपने लिखा है cash account तो cash account का balance कितना बचरा था right 6500 sorry 3500 तो cash account का balance बचरा था 3500 तो और ये debit balance था तो हम debit में लिख देंगे 3500 इसके बाद mohan account mohan account में कितना balance था 6500 और ये कौन सा balance था debit balance तो mohan account में आप लिख देंगे 6500 ये भी debit में तो बच्चों ये debit column क्या show करता है ये debit column ये show करता है कि कौन-कौन से account में debit balance आ रहा है debit balance मतलब ये बाला balance cash account 3500 debit balance mohan account 6500 debit balance और अगर sales account जो हम बात करें last account तो sales account का balance है 10,000 और ये कौन सा balance है right, credit balance तो जब हम sales account को mention करेंगे तो sales account के आगे credit में लिखेंगे 10,000 तो इस process को बोलते हैं trial balance prepare करना तो अगर हमारे question में ज़ादा transactions होंगी तो हम हर transaction की journal entry करेंगे journal entry में आने वाले जितने भी accounts होंगे उनके ledger account बनाएंगे फिर उन ledger account की totaling करके उनके balances निकालेंगे और सबसे important आपको उन balances को identify करना है या तो debit balance की तरह है या credit balance की तरह है और फिर जब आप finally trial balance बनाएंगे तो very simple बच्चो debit balances सारे के सारे debit side पर आ जाएंगे और credit balance सारे के सारे credit side पर आ जाएंगे और trial balance की क्या खूबसूरती होती है इसमें दोनों ही side का total बराबर आता है तो जैसा कि हमारे example में अगर हम total करें तो debit side का total कितना आ जाएगा 10,000 और इसी तरह credit side का total आ जाएगा 10,000 तो trial balance जो होता है वो सारे ledger account के balances को show करता है और ये हमेशा tally करता है तो ये जो हमने आग सीखा ये हमारा एक process था जिसमें journal से कैसे ledger और ledger से कैसे trial balance प्रिपेर करा जाता है ये उसका एक basic concept था तो इस chapter में जितनी भी चीज़े थी chapter number 8 में वो हमने cover कर ली है chapter number 8 में हमने सारी की सारी journal entries journal entries से ledger की posting और ledger की posting इन से trial balance प्रिपेर करना हमने इसमें सीख लिया है तो इसके बाद जो हम पढ़ेंगे वो हम chapter number 9 कवर करेंगे जिसमें हम cash book के बारे में सारी बाते पढ़ेंगे वो कवर करेंगे हम next class में थैंक्यू सो मच